Hey everyone, good morning and welcome back to my new blog. तो फ्रेंड्स, अभी सुबह के साढ़े छः बजे हैं और जस्ट अभी हम सो के जगे हैं। तो सबसे पहले हम अपना बाल क्लचर से सिक्योर कर लेते हैं, उसके बाद हम भगवान को प्रणाम करते हैं, देन हमारा मॉर्निंग स्टार्ट होता है। क्योंकि सुबह सुबह जब सो के आप जगते हैं तो मुझे ऐसा लगता है, मुझे बचपन से सिखाया गया है कि आप भगवान को एक बार प्रणाम करके अपनी मॉर्निंग की शुरुआत करते हो तो पूरा दिन बहुत अच्छा जाता है। तो हमने भगवान को प्रणाम किया, उसके बाद हम जो भी बिस्तर हमारा रहता है उसको हम सही से करते हैं। उसके बाद अपने रूम में झाड़ू वगैरह करेंगे, ब्रश करेंगे, क्योंकि बिना ब्रश किए योगा वगैरह हम नहीं कर पाते हैं। थोड़ी सी मुझे गले में जकड़न टाइप से फील होता रहता है, तो इस तो ब्रश करने के बाद हम योगा करते हैं। जस्ट दस मिनट या पंद्रह मिनट, इससे ज़्यादा अभी टाइम नहीं दे रहे हैं योगा को, क्योंकि अभी बहुत लंबे टाइम से छूट गया था, तो इस वजह से अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो थोड़ी सी हमें दिक्कत हो रही है। तो अभी कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे टाइम बढ़ाएंगे, पहले रेगुलर routine में आए, उसके बाद हम अपना टाइम धीरे धीरे बढ़ाएंगे। उसके बाद हम अपने दिन की शुरुआत करते हैं गिलोय स्वरस के साथ। गिलोय स्वरस अगर आपको खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है या फिर आपको जल्दी जल्दी फीवर आ जाता है तो उसके लिए बहुत अच्छा है, और इसी वजह से मैं पीती हूँ। है तो बहुत ही ज़्यादा कड़वा, लेकिन सुबह सुबह थोड़ा सा पी लेते हैं तो इसकी वजह से जो मुझे एलर्जिकल प्रॉब्लम है वो कम रहता है। तो इसके लिए सबसे पहले खाली पेट दो ढक्कन गिलोय स्वरस और आधा कप पानी मिक्स करके पीते हैं। इसके बाद हम कर लेंगे थोड़ी सी साफ सफाई। तो पोछा हम daily नहीं लगाते हैं, लेकिन झाड़ू daily सुबह सुबह उठ के लगा लेते हैं। बस सुबह एक बार झाड़ू लगाते हैं, उतना इनफ होता है, क्योंकि यहाँ पे और कोई काम तो है नहीं कि बहुत ज़्यादा रूम गंदा होता है। और जो ये फर्श आप लोग देख रहे हैं ये गंदा नहीं है, ये बाढ़ हर साल आती है तो उसकी वजह से हल्का सा खुरदुरा हो गया है और वो वाइट वाइट दिखता है, क्योंकि उसमें ब्लीचिंग पाउडर जो पड़ता है वो जमा रहता है, वो निकलता नहीं है। और उसके बाद हमने यहाँ पे नहा धो के पूजा कर लिया है। पूजा करने के बाद हम चाय चढ़ा दिए हैं। अब चाय हमारी बन जाती है, उसके बाद हम चलते हैं अपने study के लिए। तो चाय के साथ में ही हम अपना करंट अफेयर्स कंप्लीट कर लेते हैं। करंट अफेयर्स कंप्लीट करने के बाद हमने सोने से पहले अपना टू do list नहीं बनाया था, तो वो काम मेरा पेंडिंग था कि हमें सुबह उठ के सबसे पहले अपना करंट अफेयर्स कंप्लीट करने के बाद टू do list बनाना होगा कि पूरे दिन हमें कैसे मैनेज करना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे अपने छोटे से नोटबुक में थोड़ा सा कुछ आठ से दस पॉइंट नोट कर लेते हैं। इसमें टाइम नहीं फिक्स करते हैं, लेकिन पूरे दिन में हमें क्या-क्या करना है, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, किसका रिवीजन करना है, किसकी प्रैक्टिस करनी है, वो इसमें नोट कर लेते हैं। इससे हमारे पूरे दिन में आसानी होती है, हमें कंफ्यूजन नहीं रहता है कि हमें किस टाइम पे क्या करना है और किसके बाद हमें क्या पढ़ना है। तो उस हिसाब से हम मेंटली फ्री रहते हैं और अपने study को अच्छे से कंटिन्यू कर पाते हैं।
तो अपना टू डू लिस्ट बनाने के बाद हम अपना study कंटिन्यू कर रहे हैं हिस्ट्री के साथ, क्योंकि हिस्ट्री हमने बहुत बाद में स्टार्ट किया है और पेपर में बहुत ही कम टाइम बचा है और हिस्ट्री अपने आप में बहुत लेंदी सब्जेक्ट है। तो अभी इसको टाइम हमें ज़्यादा देना पड़ेगा, तभी जाके कंप्लीट होगा। और जब तक हम एक सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं कर लेते हैं, तब तक जीएस के किसी और सब्जेक्ट पे हम नहीं जा सकते हैं। इस वजह से अभी हम थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देंगे हिस्ट्री को। फ्रेंड्स, जब हमने हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट किया था तो मुझे नहीं लगा था कि इतनी रोचक सब्जेक्ट है ये और इतना इसको पढ़ने में अच्छा लगेगा। जैसे आप स्टोरी पढ़ रहे हो, ऐसे लगता ही नहीं कि कोई जीएस के लिए सब्जेक्ट आप प्रिपेयर कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा लगता है। और जब हमने शुरू में लिया था तो मुझे बहुत डर लगा था कि बहुत लेंदी सब्जेक्ट है। बहुत लोग कहते हैं कि बहुत बोरिंग सब्जेक्ट है तो पता नहीं हमको कैसा फील होगा, क्योंकि इससे पहले हमने जो हिस्ट्री पढ़ी है वो बहुत फैक्ट बेसिस क्वेश्चन पढ़े हैं और उसमें मैक्सिमम समितियाँ हो गई, कुछ डेट हो गए, कुछ आंदोलन हो गई, ये सब चीज़ें पढ़े थे, क्योंकि जो वनडे Exam होता है उसमें लगभग इसी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो पता नहीं ये इतनी डिटेल्ड बुक है तो इसको पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा मुझे या नहीं आएगा, ऐसा तो नहीं कि मैं थोड़ा सा पढ़ के बोर हो जाऊँ, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर ये बुक इतने अच्छे से लिखी गई है कि आप पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो हिस्ट्री कंप्लीट करने के बाद अभी हमने यहाँ पे बना लिया है खाना, और हम खाने में क्योंकि सब्जी बनाने का अलग से टाइम नहीं था तो हमने इसमें मिक्स कर दी सारी सब्जियाँ और दाल और सांभर टाइप में हमने बना लिया, और साथ में कुछ खाने के लिए नहीं था तो हमने मिर्ची का अचार ले लिया है। तो इसको हमने एक बाउल में रख दिया है ताकि ये सेफ रहे और काफ़ी टाइम तक चले। तो अभी हमने खाना खा लिया और खाना खाने के बाद हम थोड़ी देर रेस्ट कर लिए। रेस्ट करने के बाद हम वापस आ चुके हैं अपनी study करने के लिए और अभी हम इंग्लिश पढ़ेंगे, क्योंकि बीच बीच में इंग्लिश हम थोड़ा सा ब्रेक कर देते हैं, daily कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं इंग्लिश को अभी, लेकिन पूरी तरीके से छोड़ देंगे तो फिर से जो पढ़े हैं वो भूल जाएंगे, तो इसलिए हम बीच बीच में इसको पढ़ते रहते हैं। उसी तरीके से अपना हम शेड्यूल मैनेज करते हैं कि कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं कि जो वीक में हम दो दो दिन करके रखते हैं ताकि वो हमारा तैयार भी होता रहे, रिवीजन भी होता रहे और भूले भी ना। और सुपर TET के Exam होने में अभी बहुत ज़्यादा टाइम है, तो इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा टाइम अभी सुपर TET के जो भी सब्जेक्ट है या सिलेबस है उसको नहीं दे रही हूँ, बहुत थोड़ा थोड़ा टाइम देती हूँ और ख़ास करके जो मेरी वीक पॉइंट है उस पर मैं टाइम देती हूँ। अदरवाइज जो चीज़ें हैं वो पहले से पढ़ी हुई हैं और जब TET का पेपर होना होगा उस टाइम पे काफ़ी हद तक चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी, तो उसके हिसाब से हम अपना कंप्लीट कर लेंगे। और बीच बीच में TET तो होता ही रहता है, तो TET के टाइम पे भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं, तो इस वजह से मैं अभी जो सुपर TET के हमारे सिलेबस हैं उसको बहुत ही कम टाइम दे रहे हैं।
तो फ्रेंड्स कुछ ऐसा रहा आज का मेरा मॉर्निंग टू इवनिंग शेड्यूल। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और इंग्लिश कंप्लीट करने के बाद हम थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, रेस्ट करने के बाद हम कंप्लीट करेंगे अपनी हिस्ट्री, क्योंकि अभी हम हिस्ट्री को ही कंटिन्यू कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा टाइम हम हिस्ट्री को दे रहे हैं, साथ में करंट अफेयर्स हमारा बहुत ज़्यादा छूटा हुआ है तो उसको कोशिश कर रहे हैं कि हम कंप्लीट कर लें। तो चलिए आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जल्दी से जल्दी वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दीजिए।